Hello eleventies, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं Tabita और गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग अपने business studies के चैप्टर को यानी कि चैप्टर वन को आगे बढ़ाएंगे और आज उसमें हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसका नाम है business risk. So business risk किसे कहते हैं गाइज, क्या concept होता है, क्या Nature है उसका और क्या किन कारणों की वजह से बिजनेस में रिस्क आता है। सो, ये टॉपिक आज हम कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले गाइज बिजनेस रिस्क के मीनिंग से स्टार्ट करते हैं कि आखिर बिजनेस रिस्क होता क्या है। सो गाइज देखो, बिजनेस रिस्क का मतलब क्या होता है। देखो, जब भी कोई आप काम करने जाते हो तो आपको सलाह दे दी जाती है स्टार्टिंग में ही कि भाई रिस्क देख लेना कितना है। तो रिस्क का मतलब क्या हुआ वहाँ पे, यानी कि वो आपको चेतावनी दे देते हैं, वो आपको थोड़ा सा डरा देते हैं कि भाई आप जो भी बिजनेस करने जा रहे हो देख लो कहीं उसमें आपको लॉस तो नहीं हो रहा, यानी कि जो आप पैसा लगाने वाले हो कहीं वो आपका पैसा डूबने तो नहीं वाला। तो अगर आपका पैसा डूब जाएगा तो आपको लॉस हो जाएगा, उसी को बिजनेस रिस्क कहते हैं। तो बिजनेस रिस्क किसे कहते हैं, प्रॉफिट कमाने को? बिल्कुल नहीं। बिजनेस रिस्क कहते हैं यानी कि लॉस इंकर्ड कर लेने को, यानी कि जितना हम कमाना चाहते हैं, जितना हम प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं अपने बिजनेस को चलाने के लिए, उतना नहीं कर पा रहे, उतना प्रॉफिट भी नहीं कर पा रहे और इवन ना कई बार हमें नुकसान सहना पड़ता है, यानी कि हमारी कॉस्ट जो है वो ज़्यादा आ जाती है बिज़नेस को चलाने पर और हम उतनी इनकम अर्न नहीं कर पाते। कई बार ऐसा होता है नो प्रॉफिट नो लॉस पे होते हैं, बट कई बार ऐसा होता है गाइस कि हमारी कॉस्ट ज़्यादा आती है और जबकि प्रॉफिट हमारा उससे कम होता है। लाइक सपोज़ कि आपने एक लाख रुपए आपको महीने के चलाने के लिए अपने बिजनेस को चाहिए होते हैं, जबकि आपने जो सेल करी वो सिर्फ अस्सी हज़ार की करी, it means आपको लॉस हुआ बीस हज़ार रुपये अब आपको अपनी जेब से भरना पड़ेगा। उसको हम क्या कहते हैं, बिजनेस रिस्क। सो अगर आप डेफिनेशन देखोगे, business risk refers to the possibility of inadequate profit. पहली चीज़ क्या है, पॉसिबिलिटी है गाइस, किस चीज़ की, इनएडिक्वेट प्रॉफिट, यानी कि जितना प्रॉफिट आपको ज़रूरत है बिजनेस को चलाने के लिए आप उतना नहीं चला पा, आ, उतना नहीं कमा पा रहे और इवन उतना प्रॉफिट भी नहीं कमा पा रहे और कई बार इवन अ लॉसेस, आपको नुकसान झेलना पड़ता है, यानी कि आपको कॉस्ट भी अपने घर से पूरी करनी पड़ती है। ड्यू टू क्यों होता है ये गाइस, अनसर्टेनिटीज और अनएक्सपेक्टेड इवेंट, यानी कि बिजनेस को चलाते वक्त जो अनसर्टेनिटी है, यानी कि एकदम से जो कोई चीज़ हो जाना, यानी कि जो चीज़ फिक्स नहीं होती, अनसर्टेन होती है, उसकी वजह से और अनएक्सपेक्टेड इवेंट की वजह से, यानी कि कुछ अचानक से पॉलिसीज़ में चेंज हो गया, कुछ अचानक से टेक्नोलॉजी में चेंज हो गया, जिसकी वजह से बिजनेस लॉस उठाता है। अभी मैं अगर आपको इसका एग्जाम्पल दिखाऊं, जैसे टेक्नोलॉजी में गाइस पहले जो है आपके डेस्कटॉप वाले कंप्यूटर आते थे, उसके बाद लैपटॉप आए। तो अगर किसी बंदे ने सपोज करो कि भैया डेस्कटॉप में दस लाख रुपए लगा दिए थे, उसका तो पैसा डूब गया, क्योंकि अब नई टेक्नोलॉजी आई है तो लोग नई टेक्नोलॉजी को प्रेफर करेंगे। सेम वे में क्या होता है, आईफोन आते हैं ना, हर बार नया एक आता है, तो क्या होता है पुराने वाले की कीमत क्या होती है, कम हो जाती है। That is also a business risk, ठीक है।
सो बिजनेस रिस्क किस वजह से होते हैं गाइस? अनसर्टेनिटी और अनएक्सपेक्टेड इवेंट की वजह से, ठीक है। और इसके अलावा गाइस बिजनेस रिस्क कितने टाइप के हो सकते हैं, कहाँ कहाँ आपको रिस्क झेलना पड़ता है, वो भी अब हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो डेफिनेशन याद कर लो जो कि बहुत आसान सी है। Business risk refers to the possibility, possibility किस चीज़ की? इनएडिक्वेट प्रॉफिट, यानी कि जितना कमाना चाहते हैं बिजनेस को चलाने के लिए उतना नहीं कमा पा रहे, और even a loss due to uncertainty और अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स, ठीक है। अब इसके बाद गाइस बिजनेस रिस्क किन वजहों से हो सकते हैं, जैसे देखो, जैसे कि प्रोडक्शन, प्रोडक्शन में किस तरीके का रिस्क होता है, weather, disease, pest, field loss, spoilage. जैसे कि अगर ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड हम हमें बता रहे हैं, जैसे एग्रीकल्चर में कई बार बहुत ज़्यादा बारिश पड़ जाती है, हमारी फसलों का नुकसान होता है, कई बार बारिश ना होने से फसलों का नुकसान होता है, तो प्रोडक्शन से रिलेटेड। प्राइस या मार्केट से रिलेटेड कौन से होते हैं गाइस, जैसे कि हमें मार्केट में ज़्यादा चीज़ें महंगी मिल रही हैं, इनपुट, इनपुट बोले तो जैसे रॉ मटेरियल जो हमें चाहिए होता है, पहले दस का मिलता था, हम प्रोसेस करके चीज़ अपनी बीस की बेचते थे, लेकिन अब हमें खुद ही वो चौदह रुपये का मिल रहा है, तो हमारा प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाएगा। तो दैट इज़ द प्राइस से रिलेटेड, मार्केट से रिलेटेड रिस्क हो सकता है। कैजुअलिटी, कुछ भी अचानक से गाइस घटना घट जाती है, जैसे कि आग लगना, चोरी हो जाना, थेफ्ट हो गया, वेदर यानी कि बाढ़ आ जाना, आ, तो ये सब क्या है, कैजुअलिटी है, यानी कि अचानक से कोई भी घटना होने की वजह से भी बिजनेस को नुकसान सहना पड़ सकता है। और क्यों, और क्या रीज़न है, टेक्नोलॉजी वाइज, यानी कि परफॉर्मेंस फेलर, ऑब्सोलीट मशीन, हमारी मशीन ख़राब हो गई, टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई हमारी, और मार्केट में नई टेक्नोलॉजी आ गई, तो उसकी वजह से भी हमें नुकसान सहना पड़ेगा। इसके बाद रिलेशनशिप, किसके साथ आप बिजनेस चलाते हो, आपके बहुत लोगों के साथ रिलेशनशिप होते हैं। अगर आपने रेंट पर बिल्डिंग ले रखी है, सप्लायर हैं आपके, आपके बायर हैं, तो उनके साथ अगर आपका सपोज करो कि आप किसी से रॉ मटेरियल उठाते थे, ठीक है, और उससे आपकी लड़ाई हो जाती है, तो क्या होगा, वो अब आपको रॉ मटेरियल नहीं देगा, आपको दूसरा वेंडर ढूंढना ढूंढना पड़ेगा, यानी कि सॉरी दूसरा सप्लायर ढूंढना पड़ेगा, राइट। तो गाइज उससे क्या होगा, हमारे बिजनेस में रुकावट आएगी, तो वो भी एक तरीके का रिस्क है। लीगल रिस्क भी होते हैं गाइस, यानी कि कोई पॉलिसी वगैरह चेंज हो जाना, गवर्नमेंट पॉलिसीज चेंज कर देती है, लॉ चेंज करती है गवर्नमेंट, उसकी वजह से। ह्यूमन ह्यूमन कैसे रिस्क देते हैं गाइस, जैसे अगर हमारे कोई एम्प्लॉयज़ हैं वो स्ट्राइक कर दें या उनको चोट लग जाए या कोई अन आ, मतलब मिस हैपनिंग हो जाए, हमारे मैनेजर ढंग से काम ना करें, तो वो भी एक तरीके का रिस्क है जिसकी वजह से बिजनेस को लॉस झेलना पड़ सकता है। अब बिजनेस में ना गाइस रिस्क को ब्रॉडली टू टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। कितने? सिर्फ दो प्रकार के बिजनेस में रिस्क माने जाते हैं। पहला स्पेकुलेटिव रिस्क, दूसरा प्योर रिस्क। दोनों को समझना बड़ा ही आसान है। स्पेकुलेटिव रिस्क होता है गाइस, या आपने जैसे कि मैं अगर आपको ये कहूँ कि आपने कोई पैसा लगाया और उसमें पैसा लगाने पर या तो आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा या फिर आपका पैसा डूब जाएगा, ठीक है, जैसे हम सट्टा बाजारी जिसे कहते हैं, ठीक है, सरल शब्दों में अगर मैं बताऊं तो ऐसे ही मार्केट में भी गाइस कई बार ऐसे होती है कि हमने कोई चीज़ बनाई और मार्केट में एकदम से ना टेस्ट एंड प्रेफरेंस चेंज हो गया, लोग खरीद ही नहीं रहे हमारा सामान, ठीक है, तो क्या होगा, हमें प्रॉफिट होगा? नहीं, लॉस हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसा हो कि लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू हमारे बिजनेस को लेके पॉजिटिव हो गया, यानी कि हमने जो चीज़ बनाई लोगों को बहुत पसंद आ रही है और लोग बहुत खरीद रहे हैं, तो क्या होगा, हमें प्रॉफिट हो जाएगा। तो स्पेकुलेटिव रिस्क जो होता है ना, वो दोनों पॉसिबिलिटी दिखाता है, गेन की और as well as the possibility of loss. या तो आपको बेनिफिट होगा गाइज, या फिर हो सकता है कि आपको नुकसान होगा। Speculative risk arise due to change in a market condition, ठीक है, including a fluctuation in demand, supply, change in prices, fashion में चेंज आने की वजह से, कस्टमर के चेंज होने की वजह से, उनके टेस्ट एंड प्रेफरेंस के चेंज होने की वजह से या तो हमें फ़ायदा होगा, हमारी सेल होने लग जाएगी, या फिर हमें क्या होगा, नुकसान होगा। अगर हमारी सेल नहीं होगी तो क्या होगा, नुकसान होगा ना, कॉस्ट भी हम अपनी जेब से भरनी पड़ेगी, हमें अपने घर से पैसे लाने पड़ेंगे। That is a speculative risk. Business में ये नॉर्मल डे टू डे में चलता है स्पेकुलेटिव। आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करोगे गाइज, आपको स्पेकुलेटिव रिस्क फेस करना पड़ेगा, यानी कि आपकी चीज़ या तो बिकेगी या नहीं बिकेगी। लेकिन प्योर रिस्क किसे कहते हैं? प्योर रिस्क कहते हैं गाइज जिसमें सिर्फ पॉसिबिलिटी होती है लॉस या फिर लॉस नहीं होगा। क्या है, involve only the involve only the possibility of loss और नो लॉस, यानी कि या तो आपको लॉस होगा या फिर नहीं होगा, बट आपको इससे आप ज़्यादा पैसा नहीं कमा सकते, इससे आप प्रॉफिट में नहीं जाओगे। ये किस तरीके का लॉस होता है गाइस, जैसे फायर, थेफ्ट, स्ट्राइक, यानी कि अगर चोरी हो जाती है तो क्या होगा, हमें नुकसान हो जाएगा ना। लेकिन अगर चोरी नहीं होती तो क्या हम प्रॉफिट कमाएंगे? नहीं। अगर चोरी नहीं होती तो हमें लॉस नहीं होगा, बट अगर चोरी हो जाती है तो हमें लॉस होगा। बट ये नहीं है कि हमारी सेल इंक्रीज हो जाएगी, ऐसा नहीं है। तो ये होता है प्योर रिस्क। ये भी हमें बिजनेस में फेस करने को मिलता है। तो बिजनेस में कितने टाइप के रिस्क हैं गाइस? दो टाइप के, यानी कि ये रिस्क होने की वजह से आपको नुकसान होना डेफिनेट है, यानी कि प्योर रिस्क अगर चोरी होती है, आग लग जाती है, बाढ़ आ जाती है, तो हमें नुकसान होना निश्चित है, आ, क्या कहते हैं, निश्चित है, ठीक है। सो गाइस अभी एक चीज़ और बोलती हूँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है, समझ आ रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और पूरा सिलेबस गाइस आपका इलेवन ट्वेल्थ का कॉमर्स का अवेलेबल है, तो आप देख सकते हो चैनल पर। आपको कोई भी डिफिकल्टी आती है तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हो, मेरी आईडी है tabita massey, ठीक है। अब गाइज हम आगे बढ़ते हैं जिसमें है नेचर ऑफ बिजनेस रिस्क, यानी कि बिजनेस रिस्क का क्या नेचर होता है। अब बताओ बिजनेस रिस्क का भी नेचर इन्होंने समझाया है।
यानी कि रिस्क का क्या नेचर है। देखो सबसे पहले बिजनेस रिस्क क्यों होता है, अराइज ड्यू टू अनसर्टेनिटी, यानी कि मेन रीज़न होता है गाइस क्योंकि कोई भी चीज़ निश्चित नहीं है, अनसर्टेन है, जिसकी वजह से हमें रिस्क फेस करने को मिलता है। अगर सारी चीज़ें निश्चित हो, हमें पहले से हर एक चीज़ के बारे में पता हो, हमने फ्यूचर अपना पता कर रखा हो तो रिस्क नहीं होगा। लेकिन क्योंकि हमें फ्यूचर के बारे में नहीं पता और फ्यूचर में कोई भी चीज़ चेंज हो सकती है, इसकी वजह से हमें रिस्क फेस करना पड़ता है, लॉसेस फेस करने पड़ते हैं। Risk is an essential part of every business. Her business में रिस्क पाया जाता है गाइस, कोई भी ऐसा बिजनेस नहीं है जो रिस्क के बिना हो, है ना। और risk can be minimise but can not be eliminated, यानी कि आप रिस्क को प्रिडिक्शन करके कम तो कर सकते हो बट ख़त्म नहीं कर सकते। सो ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है guys, risk can be minimise but can not be eliminated. आप रिस्क को कम कर सकते हो बट उसे एलिमिनेट नहीं कर सकते। सो, हम प्रिडिक्शन वगैरह लगा के बहुत सारे प्रोविज़न बनाकर हम अपने, जैसे आपने Accounts में देखा है प्रोविज़न फॉर डाउटफुल डेट वगैरह बनाते हैं, आप पहले ही से सोच के चल सकते हो कि भाई हमें साल में इतना नुकसान हो सकता है, लेकिन आप उसे कम कर सकते हो अपने रिस्क को, लेकिन क्या ख़त्म नहीं कर सकते। अब आगे बढ़ते हैं गाइस, इसका थर्ड पॉइंट जो है वो है हमारा degree of risk depend mainly upon the Nature and size of business. तो ये चीज़ तो हमें पता है कि भाई बिजनेस में जो रिस्क है गाइस, अगर आपका जितना बड़ा बिजनेस होगा उतना ज़्यादा आपको रिस्क फेस करना पड़ेगा। अगर आपका बिजनेस छोटा है तो आपको रिस्क भी कम फेस करना पड़ेगा। तो और किस टाइप का बिजनेस है, नेचर का मतलब है किस टाइप का। अगर आप टेक्नोलॉजी वाले बिजनेस में हो तो आपको ज़्यादा रिस्क होगा, आप गेहूं चावल चीनी बेच रहे हो तो आपको कम रिस्क होगा। तो आपके बिजनेस का नेचर कैसा है, चेंज होने वाला नेचर है तो आपको रिस्क ज़्यादा फेस करने को मिलेगा। Profit is the reward for risk taking. तो आपने पुरानी कहावत तो सुनी है ना, no risk no gain, right. अगर आपने जैसे, अ, जिम में लिखा होता है नो पेन नो गेन, ऐसे ही बिजनेस में है नो रिस्क नो गेन। अगर आप रिस्क नहीं लोगे तो आप गेन भी नहीं कमाओगे, जितना ज़्यादा रिस्क लोगे उतना ज़्यादा गेन कमाओगे। सो प्रॉफिट ही हमारा मेन मकसद होता है गाइस बिजनेस को चलाने के लिए। प्रॉफिट की वजह से ही हम बिजनेस करते हैं, अदरवाइज सैलरी पर नौकरी कर सकते हैं ना, बट फिर भी एक बंदा बिजनेस खोलता है क्यों, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाए, राइट। सो जितना ज़्यादा वो रिस्क लेता है उतना ज़्यादा उसे प्रॉफिट होता है। अब इन्होंने आगे हमें बताया गाइस कॉजेज़ क्या है बिजनेस रिस्क के। So natural causes, natural cause आपको पता है गाइस कि भाई नेचुरल जो हमारे हाथ में नहीं है, बाढ़ आ जाना, अर्थक्वेक, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो हैं नेचुरल कॉज में आती है जिन पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, ठीक है। ह्यूमन कॉज क्या है गाइस, हमारे एम्प्लॉयज़ वगैरह स्ट्राइक कर दें, हमारे मैनेजर सही से काम ना करे, सो ह्यूमन की वजह से भी बिजनेस को, अ, रिस्क होता है, कई बार धोखा दे देते हैं हमारे एम्प्लॉयज़, और नेग्लिजेंस, केयरलेस है, उसकी वजह से भी हमें नुकसान झेलने को मिलता है।
इकोनॉमिक कॉज क्या होते हैं गाइस, जो हमारे बिजनेस के बाहर के कॉजेज़ हैं, जैसे कि इकोनॉमिकली चीज़ें महंगी हो जाना, इन्फ्लेशन आ जाना, आ, बाहर कोई वॉर वगैरह छिड़ जाना, मतलब लड़ाइयाँ वगैरह हो जाना देशों की, और और भी बहुत सारे जैसे गवर्नमेंट टैक्स वगैरह चेंज कर दे, तो इकोनॉमिकली अगर गवर्नमेंट वगैरह कोई चेंजेस लेके आती है, फाइनेंशियली कोई चेंजेस लेके आती है, तो उसे हम इकोनॉमिक कॉजेज़ कहते हैं बिजनेस रिस्क का। उसके बाद है guys physical cause. Physical cause क्या है कि हमारे पास जो फिज़िकल अवेलेबल मशीन्स वगैरह हैं उसमें कोई नुकसान हो जाना, यानी कि मशीन का ख़राब हो जाना, किसी भी चीज़ में डिफेक्ट आ जाना मशीन्स एंड ऑल में, तो भी हमें रिस्क होता है। इसके अलावा है गाइस अदर, जो कि बाकी सब में नहीं आते, यानी कि पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस, यानी कि गवर्नमेंट एक के बाद दूसरी चेंज होती है तो उस टाइम लैप में बिज़नेस को नुकसान हो जाता है, कई बार चीज़ें चेंज हो जाती है, एक्सचेंज रेट में चेंज हो जाता है, तो अदर कॉजेज़ भी है जो कि इन कॉजेज़ से हटकर जिसकी वजह से बिज़नेस नुकसान सहता है। ठीक है, जैसे कि अभी श्रीलंका में क्या हुआ था, गवर्नमेंट गिर गई थी वहाँ की, सारे उनके नेता भाग गए, तो that is also other causes. ठीक है, जो कि इसमें से बाहर है। तो अदर कॉजेज़ बहुत सारे हो सकते हैं इकोनॉमिकली और वैसे भी, जिसकी वजह से बिज़नेस को रिस्क होता है। सो गाइज ये था बिजनेस रिस्क। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। अगर आपको समझ आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना, जो कि बहुत ज़रूरी है। ठीक है, आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ के अच्छा लगता है। और इंस्टाग्राम पर आप मुझसे कोई भी डाउट अपना Accounts, बिजनेस, Economics से रिलेटेड पूछ सकते हो। आईडी है Tabitamassey. Thank you.